हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, आज हम डिटेल से एक्सप्लेन करने वाले हैं और डिस्कस करने वाले हैं IIT JAM 2022 के लिए जो मैथ्स वाले स्टूडेंट के लिए ब्रांच होती है, बहुत ही स्पेशल ब्रांच होती है, बहुत सारे स्टूडेंट का ड्रीम होता है क्योंकि इस ब्रांच में सबसे ज़्यादा placement अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है। तो उस ब्रांच का नाम आप देख पा रहे होंगे MSc in mathematics and computing, जिनमें मैथ्स वाले बच्चे एडमिशन ले सकते हैं। तो MSc in maths and computing वाली ब्रांच का सीट मैट्रिक्स एनालिसिस करने जा रहे हैं। स्टूडेंट्स, अगर आप भी चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अदरवाइज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें अपने फ्रेंड सर्कल में। अगर आप इस पर अच्छे से इसको शेयर करते हैं, लाइक करते हैं तो ज़रूर स्टूडेंट्स इसकी जो ये ब्रांच है मैथ्स एंड कंप्यूटिंग की ब्रांच है, अलग अलग कैटेगरी वाइज, अलग अलग आईआईटी वाइज इसकी ओपनिंग क्लोजिंग रैंक का वीडियो भी हम बहुत जल्द ले आएंगे कि कौन सी रैंक तक मिनिमम किस रैंक तक कौन सा आईआईटी मिल जाएगा सभी कैटेगरी वाइज। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे हम आईआईटी भिलाई, आईआईटी भिलाई में भी ये ब्रांच है, हालांकि ये न्यू आईआईटी है IIT Bhilai MSc maths and computing, जिसमें आप देख पा रहे होंगे जनरल की जो पाँच सीट है, ईडब्ल्यूएस की दो सीट है, ओबीसी की तीन सीट है और एससी की एक सीट है। इसी प्रकार बात करें आईआईटी धनबाद, जिसको आईएसएम भी बोलते हैं, उसमें भी मैथ्स एंड कंप्यूटिंग ब्रांच है MSc की। टोटल इसमें सीट जनरल की ट्वेंटी टू है और ईडब्ल्यूएस के लिए सिक्स है एंड ओबीसी के लिए फिफ्टीन है एंड एससी के लिए एट है। और बात करें आईआईटी हैदराबाद, तो आईआईटी हैदराबाद में भी MSc in mathematics and computing branch available है, जिसकी अगर हम बात करें तो जनरल के लिए ग्यारह सीटें हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए दो सीटें हैं और ओबीसी के लिए छः सीट है और एससी के लिए चार सीट है। और बात करें इसी प्रकार IIT Guwahati maths and computing, तो मैथ्स एंड कंप्यूटिंग में आपकी जनरल की तेईस सीट है और ईडब्ल्यूएस की छः सीट है, ओबीसी की सिक्सटीन है और आपकी एससी की दस सीट है। और बात करें आईआईटी जोधपुर, तो आईआईटी जोधपुर में MSc Mathematics भी ब्रांच है और आईआईटी जोधपुर में MSc plus MTech in maths and computing, यानी आप कंप्यूटर में या कंप्यूटर साइंस में अगर आप मैथ्स मैथ्स के बैकग्राउंड के स्टूडेंट है तो आप MSc और एमटेक कर सकते हैं। आईआईटी जोधपुर ये अपॉर्चुनिटी देती है कि आप MSc और एमटेक दोनों एक साथ का एक साथ कर सकते हैं। ये चार साल का कोर्स है जिसमें सीटें आप देख पा रहे होंगे, ये सीटें हैं आपकी। और सबसे बेस्ट placement अपॉर्चुनिटी अगर किसी आईआईटी में है तो वो इसी ब्रांच में है और इसी जो आईआईटी गुवाहाटी है इसी में सबसे बेस्ट placement अपॉर्चुनिटी है, जिसमें आपको पैकेज है वो तीस लाख तक का पैकेज आपको मिल सकता है स्टूडेंट से। ये सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। और आईआईटी धनबाद में भी placement होता है, आईआईटी जोधपुर में भी placement होता है, भिलाई में placement अपॉर्चुनिटी थोड़ी कम है। तो स्टूडेंट्स चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट।